Reema Lagoo Hindi cinema का एक ऐसा नाम जिसने एक जमाने में हर किसी सिनेमा प्रेमी के दिल में अपनी जगह बनाई थी। Bollywood की एक ऐसी मां जिसने मॉडर्न ईरा इंडिया में मां के किरदार को सिनेमा में एकदम अलग और शानदार अंदाज में जिया। शख्सियत ऐसी कि इन्हें देखकर हर किसी के दिल में एक ही ख्याल आता, काश ये मेरी मां होती। Reema Lagoo का शुरुआती जीवन। 21 जून सन 1958 को Reema Lagoo का जन्म मुंबई में हुआ था। चूंकि Reema Lagoo की मां मंदाकिनी भड़भड़े एक एक्ट्रेस थी और मराठी थिएटर व सिनेमा में उनका बहुत बड़ा नाम था, तो कहा जा सकता है कि एक्टिंग का माहौल बचपन में ही Reema Lagoo को मिल गया था और आगे चलकर फिल्म इंडस्ट्री में नाम बनाने में बचपन से मिले एक्टिंग के माहौल ने इनकी बड़ी मदद की थी। माता-पिता ने इनका नाम रखा था नयन भड़भड़े। पहली फिल्म। नयन महज छह साल की ही थी जब इन्होंने मास्टर जी नाम की फिल्म में पहली दफा कैमरा फेस किया था। मराठी भाषा में बनी इस फिल्म में नयन चाइल्ड आर्टिस्ट की हैसियत से नजर आई थी और नयन ने काफी बढ़िया काम भी किया था। बाद में कुछ और फिल्मों में भी नयन ने एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया था। इत्तेफाक से ये सभी फिल्में मराठी भाषा की फिल्में थी। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि एक्टिंग में करियर बनाने के साथ-साथ नयन ने अपनी पढ़ाई लिखाई भी जमकर की थी। बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट कुछ मराठी फिल्मों में काम करने के बाद नयन ने कुछ सालों के लिए फिल्मों से ब्रेक लिया और अपना पूरा ध्यान पढ़ाई पर लगाया। हालांकि इस दौरान नयन भड़भड़े ने थिएटर करना नहीं छोड़ा था। ऐसे बनी नयन भड़भड़े से Reema Lagoo। एमए की डिग्री हासिल करने के बाद नयन ने यूनियन बैंक की मुंबई की एक ब्रांच में नौकरी करना शुरू कर दिया। नौकरी के साथ साथ ही नयन ने थिएटर करना भी जारी रखा। इत्तेफाक से इसी बैंक में नयन भड़भड़े की मुलाकात उस शख्स से हुई जिससे इन्हें इश्क हुआ और फिर उस शख्स से नयन ने शादी भी की। इस शादी के बाद ही नयन भड़भड़े बन गई Reema Lagoo। ऐसे हुआ था मोहब्बत का सफर। नयन की ब्रांच में ही विवेक लागू भी जॉब करते थे। उनकी ही तरह विवेक भी थिएटर में बड़ी गहरी दिलचस्पी रखते थे और समय मिलने पर उनकी ही तरह थिएटर किया भी करते थे। थिएटर से विवेक का ये गहरा लगाव नयन को उनके नजदीक ले आया। दोनों साथ-साथ ज्यादा वक्त गुजारने लगे। कुछ नाटकों में दोनों ने साथ भी काम किया। एक दूसरे का साथ इतना पसंद आने लगा कि दोनों ने कबूल कर ही लिया कि वो एक दूजे के इश्क में गिरफ्तार हो चुके हैं।
इन दोनों की मुलाकात साल 1976 में हुई थी, लेकिन दो साल बाद यानी 1978 में इन दोनों ने शादी भी कर ली। इस तरह विवेक लागू से शादी करने के बाद नयन भड़भड़े ने अपना नाम बदलकर रख लिया Reema Lagoo. ऐसे मिली हिंदी फिल्मों में सफलता। शादी के बाद जहां Reema Lagoo ने अपने कदम हिंदी सिनेमा की तरफ बढ़ा दिए, तो वहीं विवेक लागू मराठी सिनेमा तक ही सीमित रहे। वे न केवल मराठी थिएटर व मराठी फिल्मों में एक्टिंग किया करते थे, बल्कि मराठी फिल्मों के लिए तो वे स्क्रीन प्ले राइटिंग भी किया करते थे। हिंदी फिल्मों में सफलता मिलने की Reema Lagoo की कहानी भी काफी रोचक है। दरअसल एक दफा ये पृथ्वी थिएटर में एक नाटक में काम कर रही थी। उसी नाटक के दौरान शशि कपूर की नज़र इन पर पड़ी। शशि कपूर को इनका एक्टिंग करने का अंदाज बड़ा पसंद आया। उन्होंने अपने दोस्त श्याम बेनेगल से कहकर फिल्म कलयुग में रीमा को किरण का किरदार दिलाया। पृथ्वी थिएटर में ही Reema Lagoo पर गोविंद निहलानी की भी नज़र पड़ी थी और उन्होंने रीमा को अपनी फिल्म आक्रोश में एक नौटंकी डांसर का रोल दिया था। Reema Lagoo ने बोल्ड सीन्स भी दिए। फिल्म आक्रोश में नौटंकी डांसर के किरदार में Reema Lagoo ने बड़ी ही खूबसूरती से अपने काम को अंजाम दिया। एक गाने पर इनकी डांस परफॉर्मेंस की खूब तारीफ हुई थी। वहीं बात करें फिल्म कलयुग की तो इस फिल्म में Reema Lagoo ने कुलभूषण खरबंदा के साथ एक बोल्ड सीन दिया था। शुरू में रीमा को ये सीन देने में बड़ी ही दुविधा हो रही थी, लेकिन फिर जैसे तैसे उन्होंने इस सीन को निपटा ही दिया। करियर के शुरुआत में इन दो बड़ी फिल्मों को करने के बाद रीमा ने कुछ और फिल्मों में भी काम किया। इनमें से कुछ में तो इन्होंने फिर से कुछ हॉट सीन्स भी दिए, लेकिन पहचान फिर भी Reema Lagoo तक अपनी पहुंच नहीं बना पा रही थी। इस फिल्म से मिली पहचान। साल 1988 में Reema Lagoo ने उस फिल्म में काम किया जो बेशक उनके करियर में मील का पत्थर साबित हुई, लेकिन Reema Lagoo इस फिल्म से कभी खुश ना रही। ये फिल्म थी आमिर खान की डेब्यू फिल्म कयामत से कयामत तक। इस फिल्म में Reema Lagoo जूही चावला की मां के किरदार में नजर आई। ये पहली फिल्म थी जिसमें Reema Lagoo ने मां का रोल निभाया था। फिल्म जबरदस्त हिट रही थी और मां के रोल में Reema Lagoo को भी हर किसी ने पसंद किया था। Reema Lagoo नहीं थी खुश, लेकिन Reema Lagoo का कहना था कि कयामत से कयामत तक फिल्म में उनके किरदार के साथ वो न्याय नहीं किया गया जो उसे मिलना चाहिए था।
साथ ही उनके किरदार को काफी ज्यादा काट भी दिया गया था। एक इंटरव्यू में Reema Lagoo ने कहा था कि उन्होंने कई सीन शूट किए थे, लेकिन फिल्म में वो नजर आए ही नहीं। छोड़ दिया था बॉलीवुड। रीमा इस फिल्म के बाद इतनी निराश हुई थी कि उन्होंने बॉलीवुड छोड़कर वापस मराठी फिल्मों का रुख कर लिया था। लेकिन फिर एक ऐसी फिल्म आई जिसने वापस Reema Lagoo को बॉलीवुड में खींच लिया। ये फिल्म थी salman khan की लॉन्चिंग फिल्म मैंने प्यार किया। इस फिल्म में Reema Lagoo ने salman khan की मां का रोल निभाया था। ये फिल्म भी बहुत जबरदस्त हिट साबित हुई। Reema Lagoo ने एक बार फिर से मां का रोल बहुत ही सशक्त तरीके से निभाया। रीमा भी इस फिल्म से खुश थी। मैंने प्यार किया से बॉलीवुड पर Reema Lagoo का भरोसा फिर से लौट आया। अपने बराबर उम्र वाले सितारों की मां बनी। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस फिल्म में salman khan की मां को एकदम वास्तविक तरीके से निभाने वाली Reema Lagoo असल जिंदगी में उनसे महज सात साल ही बड़ी थी। फिल्म साजन में Reema Lagoo ने संजय दत्त की मां का रोल निभाया था, जबकि असल जिंदगी में Reema Lagoo संजय दत्त से महज एक साल ही बड़ी थी। कुल मिलाकर Reema Lagoo Bollywood के नब्बे और साल 2000 के दशक में मां के रोल के लिए सबसे फिट एक्ट्रेस बन गई थी। साल उन्नीस सौ तिरानवे में फिल्म गुमराह में Reema Lagoo श्रीदेवी की मां के रोल में दिखी थी। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि श्रीदेवी उम्र में Reema Lagoo से चार साल बड़ी थी। वहीं फिल्म श्रीमान आशिक में तो जब लोगों ने Reema Lagoo को ऋषि कपूर की मां के रोल में देखा तो वो दंग रह गए। उम्र में ऋषि कपूर Reema Lagoo से छह साल बड़े थे। यानी कहा जा सकता है कि Reema Lagoo अपने कैरेक्टर में इतनी गहराई से उतर जाती थी कि ये अंदाजा लगा पाना मुमकिन ही नहीं होता था कि उनकी असल उम्र क्या है। Reema Lagoo के कुछ यादगार किरदार। फिल्म हम आपके हैं कौन में पूजा और निशा की मां का रोल निभाने के बाद तो Reema Lagoo एक तरह से अमर ही हो गई थी। ये फिल्म बहुत बड़ी हिट साबित हुई थी और Reema Lagoo भारत के घर घर में एक आदर्श मां के तौर पर देखी जाने लगी थी। फिल्म वास्तव में Reema Lagoo एक बार फिर संजय दत्त की मां के रोल में दिखी, लेकिन इस दफा मां का उनका रोल बेहद चुनौतीपूर्ण था। वो एक ऐसी मां थी जो गलत राह पर निकल चुके अपने बेटे को खुद ही गोली मारकर खत्म कर देती है।
Reema Lagoo ने इस रोल को भी बड़ी खूबसूरती के साथ निभाया था। कई यादगार टीवी शो भी किए। ढेर सारी फिल्मों में काम करने के अलावा Reema Lagoo ने कुछ बेहद यादगार टीवी शोज में भी काम किया था। इनका सबसे पहला टीवी शो था साल 1985 में ब्रॉडकास्ट हुआ खानदान। लेकिन इन्हें लोकप्रियता के शिखर पर बैठाया साल उन्नीस सौ चौरानवे में प्रसारित हुए श्रीमान श्रीमती नाम के शो ने, और फिर इनकी लोकप्रियता में चार चांद लगा दिए इसी साल प्रसारित हुए और एक और टीवी शो ने जिसका नाम था तू तू मैं मैं। नब्बे के दशक के लोगों को आज भी Reema Lagoo के ये दोनों शो अच्छी तरह याद और पसंद होंगे। Reema Lagoo का आखिरी टीवी शो था नामकरण। ऐसी थी Reema Lagoo की निजी जिंदगी। Reema Lagoo की निजी जिंदगी के बारे में बात करें तो विवेक लागू से शादी करने के 10 साल बाद यानी साल 1988 की 29 मई को Reema Lagoo की बेटी का जन्म हुआ जिसका नाम रखा गया Mrunmayee Lagoo. बेटी के जन्म के कुछ ही सालों बाद Reema Lagoo और उनके पति विवेक लागू के बीच अनबन रहने लगी। दूरियां जब ज्यादा बढ़ गई तो दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया। कोर्ट ने बेटी की जिम्मेदारी Reema Lagoo को दी। बेटी के लिए Reema Lagoo ने कभी दूसरी शादी नहीं की, न ही उनके पति रहे विवेक लागू ने उनके बाद किसी दूसरी औरत का हाथ थामने की कोशिश की। अस्सी के दशक के आखिरी सालों में अभिनेता शफी इनामदार के साथ Reema Lagoo के अफेयर की खबरें जरूर आई थी, लेकिन इन खबरों की सच्चाई क्या है ये कभी मालूम नहीं चल पाया। सालों बाद पति के साथ आई नजर। साल 2014 में Reema Lagoo काफी वक्त बाद एक बार फिर से अपने पूर्व पति विवेक लागू संग एक नाटक में एक्टिंग करती नजर आई। उस नाटक का नाम था दूसरा सिलसिला। उस नाटक को देखने के बाद कई लोग तो ये सोचने लगे थे कि शायद जल्द ही Reema Lagoo और विवेक लागू ये घोषणा कर देंगे कि एक बार फिर से वो दोनों साथ आ चुके हैं, लेकिन ऐसा कभी ना हुआ। Reema Lagoo की बेटी Mrunmayee अब काफी बड़ी हो चुकी है, उसकी शादी भी हो चुकी है। Mrunmayee कुछ Marathi फिल्मों में एक्टिंग कर चुकी हैं और कुछ का उन्होंने डायरेक्शन भी किया है।
कभी पूरी नहीं हुई ये ख्वाहिश। Reema Lagoo की इमेज बॉलीवुड में कुछ ऐसी बनी थी कि उन्हें हमेशा अच्छे और शरीफ महिला के रोल ही मिलते थे। हालांकि वो चाहती थी कि उन्हें निगेटिव रोल्स भी ऑफर हों, लेकिन कोई भी डायरेक्टर या प्रोड्यूसर उन्हें नेगेटिव रोल देना ही नहीं चाहता था। साल 2010 के बाद Reema Lagoo ने फिल्मों में काम करना कुछ कम कर दिया था। वो किसी निगेटिव रोल की तलाश में थी। उनकी ये ख्वाहिश पूरी की महेश भट्ट ने, जो साल 2016 में नामकरण नाम का एक टीवी शो डायरेक्ट करने जा रहे थे। महेश भट्ट ने इस शो में Reema Lagoo को दयावंती मेहता के रोल के लिए साइन किया। इस शो में दयावंती का किरदार एक निगेटिव शेड वाला किरदार था। Reema Lagoo इस शो में अपने काम से बहुत खुश थी। होती भी क्यों ना, आखिर पहली दफा उन्हें उनकी पसंद का किरदार जो मिला था। और फिर आया वो मनहूस दिन। लेकिन Reema Lagoo की ये खुशी ज्यादा ना टिक सकी। इस शो के एक एपिसोड की शूटिंग के दौरान 18 मई 2017 को Reema Lagoo की तबीयत कुछ खराब हुई। बेटी और दामाद ने रीमा को कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल में भर्ती कराया। वहां मालूम चला कि Reema Lagoo को एक माइल्ड हार्ट अटैक आया है। रीमा का परिवार हैरान था। रीमा को कभी भी दिल की कोई बीमारी नहीं थी, ना ही उनके परिवार में किसी और को ये बीमारी थी। अस्पताल में डॉक्टरों की निगरानी में रीमा एकदम ठीक महसूस कर रही थी। किसी को अंदाजा भी नहीं था कि वो दिन Reema Lagoo की जिंदगी का आखिरी दिन होने वाला है। अचानक रात को करीब एक बजे Reema Lagoo की तबीयत दोबारा और पहले से ज्यादा खराब होने लगी। डॉक्टर्स ने रीमा को आईसीयू में भर्ती कर दिया। आईसीयू में ही रात को लगभग सवा तीन बजे उनसठ साल की उम्र में Reema Lagoo की कार्डियक अरेस्ट के चलते मौत हो गई। Reema Lagoo की मौत की खबर ने न केवल बॉलीवुड को बल्कि सारे देश को स्तब्ध कर दिया। हर कोई Reema Lagoo के इतनी जल्दी और यूं अचानक दुनिया से चले जाने से दंग और परेशान था। लेकिन सच वही था। हिंदी सिनेमा की सबसे प्यारी और शानदार माओं में से एक Reema Lagoo इस दुनिया से जा चुकी थी। अमर रहेंगी Reema Lagoo। Reema Lagoo का अचानक दुनिया से चले जाना बहुत लोगों के लिए एक सदमा साबित हुआ था। आम लोग ही नहीं, कई फिल्मी सितारे भी Reema Lagoo की मौत से बहुत दुखी हुए थे।
Reema Lagoo जैसी शानदार अदाकारा की जगह कभी कोई नहीं ले सकेगा। DIGITAL GYAAN MANDIR Reema Lagoo को नमन करता है और हिंदी सिनेमा में उनके योगदान के लिए उन्हें सैल्यूट करता है। जय हिंद।